आप सभी जानते हो एडमिशन प्रोसीजर अब आखिरी उनके पड़ाव पर आ चुके हैं, बहुत ही जल्द एडमिशन प्रोसीजर खत्म होगी। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि कुछ जो क्वेश्चन है आपके उस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये है कि SPOT ROUND के लिए वैकेंसी पब्लिश होगी, तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि कैसे पता चलेगा हमें कि किस कॉलेज में कितनी वैकेंसी है, cap round के बाद वो कैसी भरनी है, उसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कशन किया है। चलो इस वीडियो में हम देखेंगे कि एडमिशन का आखिरी दिन है कल, उसके बाद क्या MAHADBT पर फॉर्म भरना ज़रूरी है, और अगर ज़रूरी है तो फिर हम उसे कब तक भर सकते हैं, उसके बारे में भी चर्चा हम करेंगे। तो चलिए वीडियो में करते हैं शुरुआत। पहले हम डिस्कशन करेंगे कि एडमिशन का आखिरी दिन है, फार्मेसी का खत्म हो गया, थोड़ा सा एक दो घंटे के लिए बढ़ाया था, लेकिन अब उनकी एडमिशन प्रोसेस लगभग खत्म हो चुकी है। सिर्फ आपको इंस्टीट्यूट लेवल पर जाना होगा। जिन दोस्त इंस्टीट्यूट लेवल पर जा रहे हैं उनके लिए अच्छी खबर है, लास्ट में बताऊंगा। तो पहले बता बात करेंगे कि कल जो इंजीनियरिंग के लिए आखिरी दिन है, अगर जो बच्चे बच्चे हैं जिनको अभी एडमिशन उन्होंने कंफर्म नहीं किया है, कॉलेज में रिपोर्टिंग नहीं की है, उनके लिए आखिरी दिन है। अगर आपको इंजीनियरिंग करनी है, मिला हुआ कॉलेज चाहिए तो फिर जाइए कॉलेज में और एडमिशन कंफर्म कीजिएगा। जो लोग बिल्कुल ही नहीं जाना चाहते और, और, और राह देख रहे हैं SPOT ROUND की, तो उनके लिए एक अच्छी खबर है, लास्ट में बताऊंगा। और जनरली हम बात करते हैं कि जिन स्टूडेंट्स का E W S validity non creamy layer की वजह से उनको थोड़ा एक्सटेंशन मिला था, तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने का भी कल आखिरी दिन होगा। अगर कोई आपको एक्सटेंशन नहीं मिलता है तो, हालांकि कल लास्ट दिन है, उसके बाद तो कोई राउंड नहीं है, तो फिर बहुत ही शक्यता कम है आपको। और एक आपके मन में थोड़ी सी ये शंका होगी कि क्या डेट थोड़ी सी बढ़ेगी, तो मैं तो अभी तो ये कहूँगा कि अब ऑलरेडी बहुत देर हो चुकी है, तो हो सकता है कि डेट ना बढ़े। ज़्यादा से ज़्यादा फार्मेसी के जैसा ही आपका हो सकता है कि एक दो घंटे के लिए आपको तीन बजे तक जो सीट एक्सेप्टेंस की डेट है वो पाँच बजे तक कर दिया जा सकता है, और छः सात बजे तक आपका वो लिंक एडमिशन की चालू रह सकती है। लेकिन आपको वो पहले ही करना पड़ेगा, जब वक्त से पहले आपको एडमिशन की प्रोसीजर कंप्लीट करनी पड़ेगी। अगर कुछ अपडेट आता है तो मैं आप तक पहुंचाने की ज़रूर कोशिश करूंगा। बात करते हैं MAHADBT पोर्टल पर बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में बहुत सारे सवाल है, सेपरेट वीडियो के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन मैं बताना चाहता हूं दोस्तों आपको कि अगर आपने फीस में कंसेशन लिया है, आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो, किसी स्कीम के लिए आप एलिजिबल हो और आपने फीस में कंसेशन लिया है, कॉलेज में कंसेशन लिया है मतलब आपने ट्यूशन फी भरी नहीं है, किसने आधी भरी है, तो सारे स्टूडेंट्स को MAHADBT पर Online Application करना बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि दोस्तों इसका मतलब ये नहीं आपको फीस उतनी, आप आपके स्टूडेंट के मन में ये होता है कि मेरे लिए फीस सिर्फ उतनी ही है, किसी कोई आधी भरता है तो उसको लगता है कि ये फीस ही आधी है मेरे लिए, लेकिन ऐसा नहीं है। कॉलेज को हंड्रेड परसेंट फी चाहिए, आधी फी आप भरते हो, आधी फी आपके स्कॉलरशिप के जरिए कॉलेज को मिलती है। तो अगर आपने स्कॉलरशिप फ्रीशिप का फॉर्म नहीं भरा तो फिर आपको फुल फीस भरनी पड़ेगी। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि आपको एडमिशन के बाद भूलना मत कि आपको Online Application फॉर्म भरना ही होगा, नहीं तो पूरी फीस भरनी होगी। ये स्पष्ट आप जान लीजिए, आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले लीजिएगा, अगर आपने कंसेशन लिया है फीस में तो आपको उस अप्रोप्रिएट स्कीम के लिए अप्लाई करना है और आपको फॉर्म अप्रूव्ड होना चाहिए, अप्रूव होना चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से, तभी कॉलेज को फीस मिलेगी, वरना आपको वो भरनी पड़ेगी। तो स्कीम का फायदा लेने के लिए आपको Online Application करना पड़ेगा। Online Application कैसे करना है, वीडियो ऑलरेडी बनाया है पिछले साल, आप उसे रेफर कर सकते हो। दोस्तों बात करेंगे अगले कि क्या फिर वो कब तक आप भर सकते हैं। हालांकि सभी को पता है कि थर्टी फर्स्ट तक उसकी लास्ट डेट थी आ, इस जनवरी के, लेकिन अब उसे बढ़ाकर थर्टी फर्स्ट तक कर दिया गया है। सभी को पता भी होगा, जिन दोस्तों को पता नहीं उनको बताना चाहता हूं कि अब MAHADBT पर फॉर्म भरने के लिए आपको एक्सटेंशन मिल गया, आप तब तक भर सकते हैं, लेकिन बाद में आप भूल जाओगे, पहले वो काम कर दो, आप फॉर्म भर लो और वो एक किस्सा खत्म करो ताकि आप आपके पढ़ाई की तरफ जा सकोगे और आपके दिमाग में ये नहीं रहेगा कि मैंने फॉर्म भरा है नहीं भरा है। तो ये काम एक साइड बाय साइड आप जल्दी से निपटा दो। तीसरी बात और सबसे महत्वपूर्ण बात मैं आपसे करूंगा कि SPOT ROUND के लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में सवाल था कि वैकेंसी कैसे पता करें, और लगभग पिछले साल भी ये हुआ था कि वैकेंसी पता नहीं चल रही थी स्टूडेंट्स को, कॉलेज में जाकर उनको पूछना पड़ता था, कॉलेज वाले भी इधर उधर की बातें बोलते थे। तो अब तो ये अच्छी बात हो गई आपके लिए, बहुत ही अच्छी न्यूज़। अभी सर्कुलर डाल दिया है कि प्रवेश प्रक्रिया खत्म होने के बाद आपको सीईटी सेल के वेबसाइट पर कॉलेज वाइज, उनके ब्रांच वाइज और फिर कैटेगरी वाइज वैकेंसी आपको पता चलेगी और उसके अनुसार फिर आप उस कॉलेज को कांटेक्ट कर पाओगे। तो कॉलेज वाले वैकेंसी छुपा नहीं पाएंगे अब, और अब वो आएगी वेबसाइट पर। तो ये एक बहुत ही अच्छी पॉजिटिव खबर है स्टूडेंट्स के एस्पेक्ट से। हम सोचे स्टूडेंट के नज़रिए से देखें तो ये अच्छी खबर है, हम सभी को पता चल जाएगा कि किस कॉलेज में कितनी जगह है और फिर आप उसके लिए ट्राई कर पाओगे। तो चलिए ये एक इसी खबर के साथ इस स्टूडेंट को, ओ सॉरी, इसी खबर के साथ इस वीडियो को करते हैं, यहाँ पे लगाते हैं विराम। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और जाते जाते मैं आपसे रिक्वेस्ट नहीं करूंगा सब्सक्राइब करने की, क्योंकि अब एडमिशन प्रोसीजर खत्म होती आ रही है। और दोस्तों मैं चाहता हूं कि आप अपने पढ़ाई में लग जाओ।